किस बात को किस प्रकार कहें, किन शब्दों का उपयोग करें, ऐसे ही कुछ आवश्यक बातों की जानकारी इस वीडियो में दी गई है। अंग्रेजी भाषा सीखने के साथ साथ इसके शिष्टाचार का ज्ञान भी आवश्यक है। अंग्रेजी में बोलते समय बात और व्यवहार में शिष्टाचार का बहुत ध्यान रखा जाता है। इन शब्दों में वक्ता का शिष्टाचार समाया हुआ होता है। ये अंग्रेजी भाषा के बड़े महत्वपूर्ण व अर्थपूर्ण शब्द होते हैं। इनमें सबसे पहला है please, second thanks, third welcome, four kindly, five allow me, six after you, seven sorry, eight excuse me, nine pardon, ten that is all right, eleven it's my pleasure. इनको कुछ एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। उदाहरण के लिए यदि आपको किसी से पेन लेना हो या एक गिलास पानी मांगना हो या किसी से समय पूछना हो तो आपको प्लीज़ का प्रयोग करना होगा। यदि आप केवल प्लीज़ कह देंगे तो भी आपका भाव प्रकट हो जाएगा। हिंदी में आप कैसे कहेंगे, जरा अपना पेन देना, एक गिलास पानी देना, क्या बजाय। ठीक है, हिंदी में ये वाक्य काम चलाऊ हैं। ये अधिक से अधिक केवल अनौपचारिकता प्रकट करते हैं, पर इन्हीं वाक्यों को अंग्रेजी में देखते हैं कैसे बोलते हैं। Give me your pen, give me a glass of water, what is the time. English में बातचीत करते हुए यदि आप इनका प्रयोग ऐसे ही करेंगे तो यह माना जाएगा कि आपके अंदर मैनर्स नहीं है। और यदि आप निम्न प्रकार कहेंगे तो आपको सुशिक्षित माना जाएगा। May I have your pen please, a glass of water please, time please. या यदि आप उपरोक्त वाक्यों को निम्न प्रकार भी कहेंगे तो भी यही समझा जाएगा कि आप श्रेष्ठ व शिक्षित हैं। जैसे may I borrow your pen please, give me a glass of water please, what is the time please. और यदि किसी व्यक्ति ने आपका मामूली सा भी काम किया है, उदाहरण के लिए आपने टाइम पूछा और उसने बता दिया, अथवा कोई अन्य साधारण बात पूछी और उसने बता दी, तो उसे थैंक यू कहा जाएगा। हाँ, आप थैंक्स भी कह सकते हैं। यदि आप अपने ऊपर उसका अधिक एहसान प्रकट करना चाहते हैं तो कह सकते हैं many many thanks to you या फिर थैंक यू वेरी मच. आप उसको ये भी कह सकते हैं यदि उसने आपका कुछ भी काम किया है।
और दूसरे, यदि आपसे कुछ लेने के लिए कहा जाए और आप ना लेना चाहते हो तो आप उस प्रकार ना कहें जिस प्रकार आप हिंदी में कहते हैं। जैसे हिंदी में कैसे कहते हैं, मैं और नहीं लेना चाहता, तो इंग्लिश क्या होगी इसकी, I don't want to take more. लेकिन इंग्लिश में इस प्रकार कहेंगे, पूरा सेंटेंस कहेंगे तो ये गलत असभ्य माना जाएगा, बल्कि आप शॉर्ट में कह सकते हैं नो थैंक्स। अब आपने किसी का छोटा सा काम किया है और बदले में उसने आपको थैंक यू कह दिया, तो आप बात को यहीं समाप्त ना समझे। अंग्रेजी में बात यहीं पर ख़त्म नहीं हो जाती। आपके थैंक्स सुनकर चुप रहने पर तो आप अभद्र या अहंकारी कहलाएंगे। तो इस पर आप क्या कहें? इस पर आपको कहना पड़ेगा no mention, my pleasure, it's fine, it's all right, welcome, you are welcome. आप इन में से कुछ भी कह सकते हैं, चाहे आप इट्स ऑल राइट कहें, नो मेंशन कहें, वेलकम कहें, यू आर वेलकम कहें, तो ये आपको ये दिखाएंगे कि आप सभ्य व्यक्ति हैं। अब यदि कोई व्यक्ति आपसे कोई वस्तु मांगे और वह आप देना चाहते हो तो हिंदी में कहेंगे ले लीजिए, पर अंग्रेजी में यदि आपने कहा टेक इट तो इसे असभ्य माना जाएगा। इसलिए अब आप क्या कहेंगे इसके लिए? आप कहेंगे यस यू आर वेलकम, या फिर आप कह सकते हैं विद ग्रेट प्लेजर, या आप ऐसे भी कह सकते हैं इट्स ऑल योर्स, यह सब कुछ आप ही का है। यदि आप किसी को छोटी सी सेवा या सहायता करना चाहते हैं तो उसे कहने का अंग्रेजी में उपयुक्त शिष्टाचारपूर्ण तरीका क्या होगा? मान लेते हैं आप किसी वृद्ध का थैला उठाने की पेशकश करने के लिए क्या कहेंगे उसको? तो आप कहेंगे मे आई हेल्प यू, ऐसा कह सकते हैं। और यदि आपने ये कहा sir may I help you, तो ये और भी बहुत अच्छा हो जाएगा, आपको बहुत ही सभ्य माना जाएगा और उसका ध्यान आपकी ओर आकर्षित भी होगा। अब क्या होता है कि अक्सर हमसे कुछ गलती हो जाती है, तो अंग्रेजी में छोटी सी गलती हो जाने पर भी, चाहे वो जानकर हुई है या अनजाने में हुई है, और हमें खेद प्रकट करना है, हिंदी में भी हम खेद प्रकट करते हैं और उससे माफ़ी मांगते हैं, पर केवल उसी समय जब हमसे कोई बहुत बड़ी भूल होती है तभी हम हिंदी में उससे माफ़ी मांगते हैं। लेकिन इंग्लिश में छोटी से छोटी बात में भी सॉरी, एक्सक्यूज मी, पार्डन आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। आपको इसको एक एग्जाम्पल के द्वारा समझाते हैं। आपका किसी से हाथ छू जाए तो आपको तुरंत कहना होगा सॉरी, या फिर आप कह सकते हैं आई एम सॉरी।
दो आदमी रास्ते में खड़े होकर बात कर रहे हैं तो क्या होता है, आपको साइड से जो गुजर जाना चाहिए, लेकिन ऐसी स्थिति हो कि आपको उनके बीच से ही गुजरने का विकल्प हो, आप साइड से नहीं जा सकते, तो आप क्या कहेंगे? आपको कहना होगा एक्सक्यूज मी। मान लीजिए आपकी लोगों से बातचीत चल रही है, पर आपको उन लोगों के बीच से उठकर किसी ज़रूरी काम के लिए जाना है, तो आप क्या कहेंगे? आपको कहना होगा एक्सक्यूज मी। और यदि किसी व्यक्ति का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करना है आपको, तो उसको क्या कहेंगे? सुनिए, आपको कहना है एक्सक्यूज मी, और जो भी कहना हो उसके बाद अपनी बात उसको बोल सकते हैं। अब कभी अक्सर क्या होता है, आप टेलीफोन सुन रहे हैं या आमने सामने किसी से बातचीत कर रहे हैं, पर किसी भी कारण से आपको उनकी बात सुनाई नहीं दे पाती और आप दोबारा से उसको सुनना चाहते हैं, तो आप ऐसा नहीं कह सकते ऊंचा बोलो ना, मुझे कुछ सुनाई नहीं देता। क्या कहेंगे इंग्लिश में, क्या होगा? Speak loudly, I can not hear anything. तो आप ऐसे बोलेंगे तो आपको असभ्य माना जाएगा। तो आप कैसे कहेंगे? आपको कहना पड़ेगा पार्डन, या फिर आप कह सकते हैं आई बैग योर पार्डन, और सामने वाला व्यक्ति इससे समझ जाएगा कि आपको बात सुनाई नहीं दी है। अब यदि कोई व्यक्ति आपके घर पे आता है और आप उसे अपने कमरे में ले जाना चाहते हैं और सम्मान के लिए आप उसको हिंदी में कहेंगे कि पहले आप चलिए, आगे आप चलिए, पहले आप बैठिए, तो आपको इंग्लिश में यदि आप ये कहेंगे फर्स्ट यू, तो आपको असभ्य माना जाएगा और आपको ये कहा जाएगा कि आपको इंग्लिश नहीं आती। और यदि आप हिंदी में कहेंगे कि पहले आप, तो इंग्लिश में आपको कहना पड़ेगा आफ्टर यू, मीन्स आपके बाद। तो इससे आप सभ्य माने जाओगे। तो जब भी आपको कोई काम किसी को कहना है कि पहले आप, तो आपको कहना है इंग्लिश में आफ्टर यू. इस प्रकार से आज की इस वीडियो में हमने यह जाना कि कहाँ पर प्लीज़ का यूज होना है, कहाँ पर थैंक्स का यूज होना है, कहाँ पर वेलकम का यूज होना है और कहाँ पर allow me, after you, sorry, excuse me, pardon, that is all right, it's my pleasure, इनका कहाँ पर यूज करना है। और जब आपको इनका यूज करना आ जाएगा तो आप बहुत ही सभ्य व्यक्ति माने जाएंगे। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें। Thank you.